प्रश्न चार, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जो बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस और छियानवे से विभाज्य हो। तो वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है जो बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस और छियानवे से विभाज्य हो। तो क्या करेंगे, जब भी छोटी संख्या पूछे तो लघुत्तम निकालेंगे और जब बड़ी संख्या पूछे तो महत्तम निकालेंगे। तो यहाँ पे लघुत्तम निकालना है क्योंकि वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है जो बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस और छियानवे से विभाज्य हो, यानी बत्तीस, छत्तीस और अड़तालीस और छियानवे से सबसे छोटी संख्या जो विभाज्य है उसको निकालना है। तो क्या निकालना होगा, लघुत्तम, क्योंकि लघुत्तम ही वह संख्या होगा जिस जो इन चारों से विभाज्य होगा। तो देखिए दो से लग रहा है, सोलह दूना बत्तीस, अठारह दूना छत्तीस, चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस दूना छियानवे। फिर दो से लग रहा है, दो अठी सोलह, दो नमा अठारह, बारह दूना चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, दो चौक आठ, दो छक बारह, बारह दूना चौबीस, नौ नहीं लगेगा दो से, फिर दो से लगाएंगे, दो दूना चार, दो तिया छः, दो छक बारह, नौ नहीं लगेगा। फिर देखिए दो से लग रहा है, कम से कम दो संख्या लगना चाहिए, तो दो से दो गुना एक दो, दो तिया छः, तो दो गुना एक दो, दो तिया छः, दो से देखिए लग गया दोनों, दो से नौ नहीं कटेगा, दो से तीन भी नहीं कटेगा। अब देखिए तीन से लग रहा है, तीन तिहाई नौ, तीन गुना एक तीन, तीन गुना एक तीन, अब नहीं लगेगा क्योंकि तीन सिर्फ बचा है यहाँ पे, तो इसका लघुत्तम हो जाएगा दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन। तो लिखेंगे लघुत्तम बराबर दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना तीन। तो इसको गुना कर देंगे, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस गुना तीन गुना तीन नौ, यानी बत्तीस गुना नौ हो जाएगा, नौ दूना अठारह, नौ तिया सत्ताईस, एक अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी। तो बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस और छियानवे का लघुत्तम हो जाएगा दो सौ अट्ठासी, यानी सबसे छोटी संख्या। तो लिखेंगे अतः संख्या बराबर दो सौ अट्ठासी। इसका उत्तर क्या होगा? दो सौ अट्ठासी। यानी सबसे छोटी संख्या दो सौ अट्ठासी है जो कि बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस और छियानवे से विभाज्य हो जाएगा। तो इस तरह से बस लघुत्तम निकाल देंगे। तो सबसे छोटी संख्या पूछे तो लघुत्तम निकालेंगे और सबसे बड़ी संख्या पूछे तो महत्तम निकाल देंगे। प्रश्न पाँच, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जो 255, 340, 425 और 765 से विभाज्य हो। तो यहाँ पे भी सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है, तो 255, 340, 425 और 765 से विभाज्य सबसे छोटी संख्या निकालना है। यानी इन चारों से जो विभाज्य है वैसी सबसे छोटी संख्या निकालना है। तो क्या निकालना होगा? लघुत्तम। तो जब भी सबसे छोटी संख्या पूछे तो लघुत्तम निकालेंगे और बड़ी संख्या पूछे तो महत्तम निकालेंगे। तो यहाँ पे क्या निकालेंगे? लघुत्तम। तो 255, 340, 425 और 765 का लघुत्तम निकाल लेंगे। देखिए पाँच से कट रहा है क्योंकि इकाई अंक पे पाँच है, यहाँ शून्य है, पाँच है, यहाँ भी पाँच है इकाई अंक पे, तो पाँच से कट जाएगा। पच पचे पच्चीस, पाँच गुना एक पाँच, यानी इक्यावन पचे दो सौ पचपन, पाँच से पाँच सते पैंतीस, यानी पाँच छः तीस, चार इधर गया चालीस हो गया, तो पच्चीस अठी चालीस, यानी अड़सठ पचे तीन सौ चालीस, पाँच से इसको लगा देंगे, पच्चीस अठी चालीस, पच पचे पच्चीस, पचासी पचे चार सौ पच्चीस, फिर पाँच से इसको लगाएंगे, पाँच गुना एक पाँच, पच पचे पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह, यानी एक सौ तिरपन पचे सात सौ पैंसठ। अब यहाँ पे सत्रह से लगा देंगे क्योंकि सत्रह से इक्यावन कट जाता है, अड़सठ भी कट जाता है, तो सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह चौके अड़सठ, सत्रह पचे पचासी, और सत्रह से ये कटेगा कि नहीं, सत्रह नमा एक सौ तिरपन, देखिए कट गया। अब फिर देखिए अब तीन से कट रहा है क्योंकि तीन गुना एक तीन होता है, तीन तिहाई नौ होता है, दो गो दो संख्या कम से कम लगना चाहिए, तो लगा दिए। अब बच गया यहाँ पे चार, पाँच और तीन, दो किसी से नहीं लगेगा, कम से कम दो संख्या लगना चाहिए, तो कोई भी दो संख्या यहाँ पे नहीं लग रहा है, तो अब इसका लघुत्तम हो जाएगा पाँच गुना सत्रह गुना तीन गुना चार गुना पाँच गुना तीन, पाँच गुना सत्रह गुना तीन गुना चार गुना पाँच गुना तीन, तो इसको गुना कर देंगे, सत्रह पचे पैंसठ, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, साठ तिया एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी गुना पैंसठ करें, माफ़ कीजिए सत्रह पचे पचासी होगा, ठीक है, सत्रह पचे पचासी और इधर हो गया पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, साठ तिया एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी गुना पचासी तो आ जाएगा पंद्रह हज़ार तीन सौ इसका लघुत्तम, यानी पंद्रह हज़ार तीन सौ सबसे छोटी संख्या है जो कि दो सौ पचपन, तीन सौ चालीस, चार सौ पच्चीस और सात सौ पैंसठ से विभाज्य हो जाएगा। तो लिखेंगे अतः संख्या बराबर पंद्रह हजार तीन सौ, संख्या क्या होगा पंद्रह हजार तीन सौ। तो सबसे छोटी संख्या पूछ रहा था जी जो कि दो सौ पचपन, तीन सौ चालीस, चार सौ पच्चीस और सात सौ पैंसठ से विभाज्य है, तो इसका उत्तर आ गया पंद्रह हजार तीन सौ। प्रश्न छठा, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जो दो हज़ार एक सौ तीस और चार हज़ार चार सौ तिहत्तर से विभाज्य हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, दो हज़ार एक सौ तीस और चार हज़ार चार सौ तिहत्तर का लघुत्तम निकाल देंगे, क्योंकि जब भी सबसे छोटी संख्या पूछे तो लघुत्तम निकालना है और सबसे बड़ी संख्या पूछे तो महत्तम निकालना है। तो कह रहा है कि सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें जो दो हज़ार एक सौ तीस और चार हज़ार चार सौ तिहत्तर से विभाज्य हो, यानी ये दोनों संख्या से विभाज्य सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है, तो लघुत्तम निकालेंगे। तो देखिए दोनों संख्या तीन से कट रहा है, क्योंकि दोनों को जोड़ने पे देखिए कितना आया, दो एक तीन, तीन तीन छः, छः तीन से कट जाता है, इसका मतलब दो हज़ार एक सौ तीस भी तीन से कट जाएगा। चार चार आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, अठारह तीन से कट जाता है, या तो चार हज़ार चार सौ तिहत्तर भी तीन से कट जाएगा। तो तीन सते इक्कीस, तीन गुना एक तीन, यानी सात सौ दस तिया दो हज़ार एक सौ तीस, तीन से ये भी कटेगा, तीन गुना एक तीन, तीन चौक बारह, तीन नंबर सत्ताईस, तीन गुना एक तीन, तो हो गया सात सौ दस और एक हज़ार चार सौ इक्यानवे। तो यहाँ पे देखिए सात सौ दस और एक हज़ार चार सौ इक्यानवे सीधा इकहत्तर से कटेगा और किसी संख्या से ये दोनों नहीं कटेगा। तो इकहत्तर गुना दस होता है सात सौ दस और इकहत्तर गुना इक्कीस होता है एक हज़ार चार सौ इक्यानवे, ठीक है। तो इकहत्तर से दोनों लगेगा और कोई संख्या से नहीं लगेगा ये दोनों। तो इकहत्तर गुना दस क्या होता है सात सौ दस और इकहत्तर गुना इक्कीस होता है एक हज़ार चार सौ इक्यानवे। तो दस और इक्कीस अब नहीं कटेगा किसी भी संख्या से, तो इसका लघुत्तम हो जाएगा तीन गुना इकहत्तर गुना दस गुना इक्कीस, तो इसको गुना कर देंगे। देखिए तीन गुना इकहत्तर गुना दस गुना इक्कीस, इन चारों को गुना कर देंगे तो इक्कीस गुना दस दो सौ दस और इकहत्तर तिया हो गया दो सौ तेरह, तो दो सौ तेरह गुना दो सौ दस आ जाएगा चौवालीस हजार सात सौ तीस। तो चौवालीस हजार सात सौ तीस सबसे छोटी संख्या है जो कि दो हज़ार एक सौ तीस और चार हज़ार चार सौ तिहत्तर से विभाज्य होगा। तो लिखेंगे अतः संख्या बराबर जो पूछ रहा है यानी संख्या बराबर हो जाएगा चौवालीस हजार सात सौ तीस। तो इसका उत्तर आ गया चौवालीस हजार सात सौ तीस।